हेलो एवरीवन, मैं pritmani Kumar और मेरा ग्रेजुएशन इसी साल biharagriculturaluniversity के मंडन भारती एग्रीकल्चर कॉलेज अगवानपुर सहरसा से कंप्लीट हुआ है। और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि मेरे पूरे ग्रेजुएशन यानी कि बीएससी एग्रीकल्चर के दौरान biharagriculturaluniversity के द्वारा मुझे क्या-क्या सुविधा जो है वो मिला है और कॉलेज में, अ, सामान्य तौर पे क्या-क्या सुविधाएं जो है वो स्टूडेंट के लिए उपलब्ध है, इस पे भी हम आपके साथ बात करने वाले हैं। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूं क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो इस साल biharagriculturaluniversity के, अ, किसी भी कॉलेज में, एग्रीकल्चर का मैं बात कर रहा हूं, किसी भी कॉलेज में बीएससी एग्रीकल्चर कोर्स में एडमिशन लेने वाले हैं, तो उन लोगों के मन में ये सवाल आता है कि, अ, अगर मेरा एडमिशन हो जाता है तो वहां पे हमको क्या-क्या सुविधा जो है वो मिलने वाला है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि जनरली अगर आप बीएससी एग्रीकल्चर कोर्स कहीं से करते हैं, किसी गवर्नमेंट कॉलेज का मैं बात कर रहा हूं, अगर आप किसी गवर्नमेंट कॉलेज से अगर आप करते हैं तो भी आपको बीएससी एग्रीकल्चर करने में पर सेमेस्टर बीस हजार रुपये से लेकर और चालीस हजार के बीच में जो है वो फी देना पड़ता है। लेकिन अगर आप biharagriculturaluniversity से बीएससी एग्रीकल्चर करते हैं तो अगर मैं यूआर की बात करूं तो यूआर को, अ, लगभग उनतीस सौ कुछ रुपए तीन हजार के आसपास लगता है और जो भी रिजर्वेड कैटेगरी में स्टूडेंट आते हैं उनको उससे भी कम लगता है। तो फी बहुत कम है, मतलब तीन हजार रुपये आपका लग रहा है यूआर वालों का। अगर आठ सेमेस्टर जोड़ा जाए तो चौबीस हजार, चौबीस हजार में आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया। अगर आप यूआर से आते हैं तो रिजर्वेड कैटेगरी में जो लोग आते हैं उनको उससे भी कम लगेगा। तो ये सबसे बड़ा फैक्टर है, यहाँ पे आपको कम फी लग रहा है। दूसरा चीज, यहाँ पे उसी फी में आपको हॉस्टल भी मिलता है, जो आप तीन हजार रुपये पर सेमेस्टर देते हैं उसी फी में आपका हॉस्टल इंक्लूड रहता है। हॉस्टल का रूम भी बहुत बेस्ट है, आपको कहीं से कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। रूम में आपको बेड भी मिलेगा, आ, उसके बाद कबर्ड भी मिलता है, उसके बाद मैं बात करूं तो टेबल भी आपको मिल जाएगा, चेयर भी मिलेगा। मतलब एक स्टूडेंट के लिए जो सामान जो है वो जरूरी चाहिए वो आपको गवर्नमेंट के द्वारा वहां पे प्रोवाइड कराया जाता है। उसके बाद बात आता है मेस का। तो देखिए हॉस्टल में मेस भी, अ, उपलब्ध है। मेस का फी आपको खुद देना पड़ता है, वो कॉलेज वाइज डिफर करता है, लेकिन लगभग तीन हजार के आसपास सब कॉलेज का है, किसी का इकतीस सौ, किसी का बत्तीस सौ, तो ये इस तरह से है। उसके बाद हम आपको बता दें यहाँ क्लास के बारे में थोड़ा सा हम बताते हैं। यहाँ पे आपका डिजिटल क्लास है, जहाँ पे आपको डिजिटल बोर्ड पे भी पढ़ाया जाता है। बहुत सारे ऐसे एनिमेशन होते हैं जो आपको डिजिटल बोर्ड पे दिखाया जाता है। उसके बाद मैं बता दूं कि क्वालिटी एजुकेशन, यहाँ पे एजुकेशन का क्वालिटी है जो बहुत ही बेस्ट है। एग्रीकल्चर में मैं एक चीज आपको बताना चाहूंगा कि एग्रीकल्चर जो है उसमें थ्योरी के अलावा प्रैक्टिकल बेस्ड भी है। तो अगर यहाँ पे बहुत ही बेस्ट लैब है जिसमें आप, जिसमें हमारे जो फैकल्टी लोग हैं वो बहुत सारी चीजों आप, चीजें आपको यहाँ पे बताते हैं। लैब में आप लैब में जाके खुद से भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे एक अच्छा लैब उपलब्ध है ताकि आप बहुत सारी चीजों को सीख पाएं। तो ये बहुत ही अच्छा फैक्टर है।
उसके बाद मैं आपको बता दूं कि बहुत सारा ऐसा डाउट होता है, जैसे आप क्लास करते हैं तो कोई ऐसा डाउट आपके मन में आ गया जो आप क्लास में टीचर से नहीं पूछ पाते हैं, हेजिटेशन हो या फिर जिस भी कारण से, तो आप पर्सनल भी मिलके पूछ सकते हैं और जो भी फैकल्टी लोग हैं वो आपको पर्सनली भी आपको गाइड करेंगे आपके फ्यूचर से रिलेटेड कि आगे आपको क्या करना चाहिए, किस सेक्टर में जाना चाहिए, कहाँ क्या स्कोप है, तो वो भी सुविधाएं यहाँ पे आपको मिलती है। एक अच्छा माहौल, एक सिंपली वर्ड में कहा जाए कि एक अच्छा आपको माहौल मिलता है, एक अच्छा आपको गाइड मिलता है। उसके बाद हम बात करें, यहाँ पे आपको लाइब्रेरी भी मिलता है। लाइब्रेरी में बहुत सारा बुक होता है जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, बहुत सारा आपको बुक मिल जाएगा, तो आप वो फ्री में पढ़ सकते हैं, आप उसको इशू भी करवा सकते हैं, तो बुक का भी यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद हम आपको बता दें कि आजकल बहुत सारा ऐसा कॉम्पिटिटिव कोर्स आ गया है जो ऑनलाइन भी मिलता है, तो स्टूडेंट परचेज करके उसको रखते हैं, तो जिसके लिए आपको वाईफाई की भी सुविधा है। यहाँ पे आपको फ्री में कंप्यूटर भी मिलता है, एक रूम रहता है जहाँ पे आप जाके उसको एरिसेल उसको बोलते हैं, तो वहाँ पे आप जाके कंप्यूटर यूज कर सकते हैं, देख सकते हैं, वो भी फैसिलिटी यहाँ पे उपलब्ध है। उसके बाद मैं बात करूँ कि फ्री वाईफाई तो है ही, उसके बाद जिम की भी सुविधा यहाँ पे उपलब्ध है, जिम भी आप कर सकते हैं। उसके बाद एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी स्टूडेंट को यहाँ पे मिलता है। यहाँ पे कॉलेज वाइज जो कहा जाए कि खेल का आयोजन किया जाता है जिसमें आप खेल सकते हैं और बहुत सारा यहाँ पे गेम होता है जो आप खेल सकते हैं और खेलने के बाद आपको अपॉर्चुनिटी मिलता है, आप नेशनल लेवल तक जा सकते हैं। नेशनल लेवल तक अगर आप जाते हैं तो आपको एक सर्टिफिकेट मिलता है जिसका उपयोग आप जॉब में भी कर सकते हैं। जॉब में भी जो स्पोर्ट्स कोटा आता है तो उसका आपको यहाँ पे बेनिफिट मिल जाता है। अगर आप नेशनल तक जाते हैं तो आपको यहाँ पे एक ये अपॉर्चुनिटी मिलता है कि आप अपने कैरियर से रिलेटेड भी आपको यहाँ पे बेनिफिट मिल जाएगा अगर आपके पास स्पोर्ट्स कोटा कोटा आता है तो। उसके बाद मैं बात करता हूँ बहुत बेस्ट चीज का जो हर एक स्टूडेंट के लाइफ में बहुत मायने रखता है, स्कॉलरशिप। देखिए, biharagriculturaluniversity के द्वारा, हमारे स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा स्टूडेंट को यहाँ पे स्कॉलरशिप भी दिया जाता है। जो बिहार वाले स्टूडेंट है, मैं उनका बात कर रहा हूँ, तो उन लोगों को पर मंथ दो हजार रुपये स्कॉलरशिप मिलता है। उसके अलावा जब आप रावे में जाएंगे तो तीन हजार रुपये पर मंथ आपको मिलेगा। रावे के दौरान आपका टोटल पांच हजार रुपये पर मंथ हो जाता है। दो हजार रुपये जो आपको हर सेमेस्टर में मिलते रहता है वो, और तीन हजार रुपये रावे में आपको एक्स्ट्रा मिल जाता है। वैसे जनरली दो हजार रुपये पर सेमेस्टर जो, सॉरी पर मंथ आपको यहाँ पे आ, मिलता है। तो ये चीज आप ध्यान रखिए, बहुत ही ये, ये स्टूडेंट के लाइफ में बहुत ज्यादा स्कॉलरशिप का महत्व होता है। उसके बाद मैं बात करूं कि यहाँ पे आपको पर सेमेस्टर जो है आ, मैं बात करूं आपको जो बुक चाहिए वो बुक आपको यहाँ पे कॉलेज के द्वारा प्रोवाइड करवा दिया जाता है। वो आपको ईयरली वाइज बुक मिल जाता है। लगभग मैं बात करूं तो 6000 के आसपास का बुक आपको पर ईयर मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद मैं बात करूं यहाँ पे अगर आपका मन कर रहा है कुछ खाने वगैरह का तो हर कॉलेज में लगभग कैंटीन जो है वो उपलब्ध है। वहाँ पे आप जाके आपको अगर कुछ एक्स्ट्रा खाने का मन है तो वो भी आप खा सकते हैं। उसके बाद मैं आपको बताना चाहूँ कि biharagriculturaluniversity के द्वारा ऑल इंडिया टूर भी हम लोगों को मिलता है। हालांकि हमको, हम लोगों के बैच को नहीं मिल पाया था, कारण ये था कि कोविड का कुछ इशू आ गया था जिसके कारण हम लोग जा नहीं पाए, लेकिन ये सुविधा उपलब्ध है, स्टूडेंट उसमें जाते हैं। हमारे कुछ सीनियर भी गए थे और आगे हमारे जो जूनियर भी होंगे वो लोग भी जाएंगे। तो इस तरह का ये है ऑल इंडिया टूर का। हम लोगों का भी आया था लेकिन हम लोग जा नहीं पाए कोविड के कारण। उसके बाद मैं आप लोगों को बता दूं, अभी हाल में हम लोगों के लिए हमारे वाइस चांसलर रिस्पेक्टेड दुनिया राम सिंह सर साहब के द्वारा एक बहुत ही अच्छा हम लोगों के हित में एक काम किया जा रहा है। प्लेसमेंट का काम अभी बहुत जोरों शोर से किया जा रहा है। जो लोग अगर पीजी में एडमिशन नहीं ले पाए या फिर जिनको जॉब करने का नीड है तो वो उन लोगों के लिए प्लेसमेंट का आयोजन भी किया जा रहा है। बहुत सारी कंपनियां आती हैं, वहां पे आप जाइए, इंटरव्यू दीजिए या फिर वो थोड़ा बहुत रिटन एग्जाम भी लेते हैं और आपको सेलेक्ट करके एक अच्छे पैकेज जो बीएससी एग्रीकल्चर लेवल का होना चाहिए उस पैकेज पे स्टूडेंट को लेके जाते हैं। मतलब यहाँ प्लेसमेंट का भी सुविधा है और इसका क्रेडिट मैं आ, हमारे जो वाइस चांसलर हैं यूनिवर्सिटी के अभी डॉक्टर दुनिया दुनिया राम सिंह सर साहब, तो उनको जाता है। उनके दिशा निर्देश में भी बहुत ही अच्छे तरीके से ये काम हो रहा है और हम लोग हमारे बैच के जो भी लोग हैं उन लोग में कुछ लोग सेलेक्ट भी हुए हैं, तो इस तरह से लोग जाते हैं। तो उम्मीद करते हैं यही हम लोगों का जर्नी रहा और ये सारी सुविधाएं मिलती है। इसके अलावा भी बहुत सारा ऐसा सुविधा है जो मैं आपको बता नहीं पाया क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग biharagriculturaluniversity में एडमिशन लीजिए और अपने फ्यूचर पे ध्यान दीजिए। धन्यवाद। Thanks for watching.